अच्छा हाँ नहीं नहीं क्यों बहस कर रहे हो? ये बताओ कौन
तुम्हें उस समय उसका घर बता दिया जाओ तुम्हारी।
kanpur में एक फौजी रिवॉल्वर लेकर चाय की दुकान पहुंच गया। एक रिटायर एयरफोर्स के फौजी को ढूंढने और आपको बता दें धमकाने। इस मामले में रिटायर एयरफोर्स कर्मी के पुलिस से शिकायत की। चाय की दुकान के आसपास लोगों का कहना है कि यह फौजी अक्सर अपना रिवॉल्वर लेकर इसी तरह लोगों को धमकाता है। kanpur में एक फौजी का रिवॉल्वर लेकर चाय की दुकान पर वीडियो काफी वायरल हो रहा है। आपको बता दें कि फौजी रिवॉल्वर लेकर चाय की दुकान पर एक रिटायर फौजी को ढूंढने और धमकाने पहुंचा था। इस मामले में रिटायर फौजी को आपको बता दें कि पुलिस से शिकायत की और पुलिस ने जांच के आदेश दिए हैं। वहीं चाय की दुकान के आसपास लोगों का कहना है कि फौजी अक्सर अपना रिवॉल्वर लेकर इसी तरह लोगों को धमकाने आता है। दरअसल kanpur के जाजमऊ इलाके में दोपहर को आपको बता दें कि बाबा चौराहे के पास चाय की दुकान में एक पर फौजी जय सिंह एयरपोर्ट के रिटायर कर्मी कमलेश कुमार से विवाद हो गया था। दोनों जमकर बहस हो गई, जिसके बाद उस समय चाय की दुकान में मौजूद लोगों ने किसी तरह दोनों को समझाकर अलग कर दिया। लेकिन रात में फौजी चाय जय सिंह अपने हाथ में खुलेआम रिवॉल्वर लेके होटल पहुंचा। वहां मौजूद लोगों के आसपास आपको बता दें आसपास की दुकानों में कमलेश सिंह को पता पूछने लगा। वह इतना ही नहीं, गुस्से में था कि गाली भी बकने लगा। देखिए पूरा वीडियो।